Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ Lawn Tennis से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपकी प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और Lawn Tennis से एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, सभी थियोरेटिकल टॉपिक पूरा कर दिए गए हैं एंड हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर MCQs और चैप्टर वाइज MCQs का प्रैक्टिस भी कराया गया है। सभी वीडियोज को आप देख सकते हैं तो आपको खुद ही पता लग जाएगा कि वीडियो में क्या है। तो दोस्तों, बने रहिए मेरे चैनल पर डेली बेसिस पे बेहतरीन तैयारी के लिए। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, Lawn Tennis कोर्ट एकल की कुल लंबाई तथा चौड़ाई होती है। तो Lawn Tennis के एकल कोर्ट की लंबाई चौड़ाई होती है अठहत्तर गुणे सत्ताईस फीट। एंड दोस्तों, वहीं पे युगल के लिए पूछेगा तो अठहत्तर गुणे छत्तीस फीट हो जाएगा। जैसा कि इसके बारे में कुछ बेसिक बातें हम करेंगे और इसकी सर्विस लाइन जो है मध्य लाइन से इक्कीस फीट यानी छः दशमलव चार जीरो मीटर दूर होता है और सर्विस कोर्ट की चौड़ाई एकल के लिए साढ़े तेरह फीट और युगल के लिए अठारह फीट होता है और लाइन की मोटाई पाँच सेंटीमीटर। एंड अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में प्रत्येक रेखा यानी बेस लाइन के पीछे से कम से कम इक्कीस फीट और पास यानी साइड लाइन के पीछे से बारह फीट का स्थान रहता है। इसके केंद्र में नेट जो होता है उसकी ऊंचाई तीन फीट होता है यानी दशमलव नौ एक चार मीटर। एंड दोस्तों, इसके बॉल का भार होता है छप्पन से उनसठ दशमलव चार ग्राम। और इसमें जो हैंडल होता है उसका हैंडल समेत फ्रेम की जो अधिकतम लंबाई होती है उनतीस इंच और हैंडल सहित सहित फ्रेम की अधिकतम चौड़ाई जो होती है साढ़े बारह इंच होता है। तो अब चलते हैं आगे की प्रश्नों की तरफ। जैसा कि दोस्तों कुछ और नियम है, जैसे कि ये पुरुष के लिए पांच सेट और महिला के लिए तीन सेट में खेला जाता है। प्रत्येक सेट में छः छः गेम होते हैं। जो एक सेट में पहले छः गेम जीत जाता है वह उस सेट का विजेता कहलाता है। और दोस्तों, इसको स्कोर कैसे होता है, इसके जीरो अंक को लौ से इंगित किया जाता है। जब खिलाड़ी पहला स्ट्रोक जीतता है तो उसका स्कोर पाँच होता है, दूसरा स्ट्रोक जीतने पर उसका स्कोर तीस होता है, तीसरा स्ट्रोक जीतने पर उसका स्कोर चालीस होता है और चौथा स्कोर जो जीत जाता है उसे विजयी माना जाता है। जैसा कि दोस्तों जब दोनों पक्ष तीन तीन स्ट्रोक जीतते हैं तो उसे ड्यूस बोला जाता है, जैसा कि इसके शब्दावली में ड्यूस प्रयोग किया जाता है। और जब दोनों पक्षों में से जो पहले चौथा स्ट्रोक जीतता है उसे एडवांटेज बोला जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये भी पूछता है कि ड्यूस शब्द किस खेल से रिलेटेड है, तो Lawn Tennis से। एडवांटेज शब्द किस खेल से रिलेटेड है, तो Lawn Tennis से। एंड दोस्तों अभी तक में अमेरिका जो है डेविस कप जीतने वालों में प्रथम स्थान है, जो बत्तीस बार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, महिलाओं में अभी तक सबसे कम उम्र की कौन सी नंबर वन महिला टेनिस खिलाड़ी है? तो कौन है? मार्टिना हिंगिस, जो स्विट्जरलैंड की है और मार्च उन्नीस सौ संतानवे में मात्र सत्रह वर्ष की आयु में विश्व की नंबर वन खिलाड़ी टेनिस खिलाड़ी बनी। जैसा कि दोस्तों सबसे कम उम्र में पूछेगा तो मार्टिना हिंगिस हो जाएगा। और दोस्तों जो दो हज़ार इक्कीस तक में अभी तक में हम बात करें तो सबसे ज़्यादा महिला एकल में खिताब जीतने वाली ग्रैंड स्लैम की हैं मार्गरेट कोर्ट ऑस्ट्रेलिया की, जो 24 बार ग्रैंड स्लैम की खिताब जीती हैं, सबसे सर्वाधिक। दूसरे नंबर पे है सेरेना विलियम्स जो यूएसए की है, तेईस ग्रैंड स्लैम खिताब जीती है। पुरुषों में बात करें तो Roger Federer, Rafael Nadal and Novak जोकोविच, ये तीनों ने बीस बीस ग्रैंड स्लैम जीते हैं। जैसा कि दोस्तों आप ग्रैंड स्लैम होता क्या है कि टेनिस के एक साल में चार बड़े टूर्नामेंट आयोजित किए जाते हैं, Australian Open, French Open, Wimbledon Open, US Open. इसी को हम ग्रैंड स्लैम कहते हैं। और एक वर्ष में चारों टूर्नामेंट को जीतने वाले खिलाड़ी को हम ग्रैंड स्लैम बोलते हैं, यानी ग्रैंड स्लैम की उपाधि दिया जाता है। जैसा कि ये चारों टूर्नामेंट ऑस्ट्रेलियन ओपन 1905 से खेला जा रहा है, जो जनवरी के मध्य में खेला जाता है हर वर्ष, हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। और दूसरा खेला जाता है आपका फ्रेंच ओपन, अठारह सौ इक्यानवे में शुरू हुआ यह, और यह मई जून में खेला जाता है और क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। तीसरा होता है आपका विंबलडन ओपन अठारह सौ सतहत्तर में शुरू हुआ, यह जून जुलाई में खेला जाता है हर वर्ष और यह ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है। चौथा होता है यूएस ओपन अठारह सौ इक्यासी से शुरू हुआ और यह अगस्त सितंबर में खेला जाता है हार्ड कोर्ट पर।
तो यहाँ पे वर्ष में सबसे प्रत्येक वर्ष सबसे पहले आयोजित किया जाता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर फ्रेंच ओपन, फिर विंबलडन ओपन, फिर यूएस ओपन। लेकिन इसमें से पूछा जाएगा सबसे पुरानी ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता कौन है, तो विंबलडन ओपन है जो 1877 से खेला जा रहा है। दूसरे नंबर पे आपके 1881 में यूएस ओपन। जैसा कि आपने जान लिया कि ऑस्ट्रेलियन ओपन हर वर्ष जनवरी माह में एंड फ्रेंच ओपन मई जून में, विंबलडन ओपन जून जुलाई में, यूएस ओपन अगस्त सितंबर में खेला जाता है। इसमें से ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन दोनों हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है, फ्रेंच ओपन क्ले कोर्ट पर और विंबलडन ओपन ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है। एंड दोस्तों इसमें 2022 के ग्रैंड स्लैम जरूर पूछा जाएगा। तो 2022 में ग्रैंड स्लैम जीतने वाले खिलाड़ी हैं Australian Open and French Open दोनों जीते हैं राफेल नडाल ने, जो स्पेन के हैं पुरुष एकल में। एंड एंड विंबलडन ओपन जीता है नोवाक जोकोविक ने, जो स्पेन के हैं। एंड यूएस ओपन जीते हैं कार्लोस अल्कारेज, जो स्पेन के हैं 2022 ग्रैंड स्लैम में पुरुष एकल में। एंड महिला एकल में जीती हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन एशले बार्टी, जो ऑस्ट्रेलिया की है, और फ्रेंच ओपन जीती हैं इग्स स्विमाटेक पोलैंड की, और विंबलडन ओपन जीती हैं एलिना रिबाकिना कजाकिस्तान की, एंड यूएस ओपन जीती हैं ईगा स्विगाटेक पोलैंड की। ये 2022 का आपका इंपॉर्टेंट है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटानिया अमृतराज टेनिस अकादमी किस राज्य में स्थित है? तो ब्रिटानिया अमृतराज टेनिस अकादमी तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट है, डेविस कप किस खेल से संबंधित है? तो डेविस कप संबंधित है टेनिस से, वेरी इंपॉर्टेंट है, हर बार पूछा जाता है। डेविस कप टेनिस से संबंधित है। अन्य में US Open, Australian Open, French Open, tennis championship, all India, all England championship, Wimbledon Open and Federation Cup, Davis Cup आदि टेनिस से संबंधित टूर्नामेंट है अंतर्राष्ट्रीय। नेक्स्ट है दोस्तों, सबसे अधिक बार टेनिस में डेविस कप जीतने वाला देश कौन सा है? जैसा कि मैंने बताया है इससे पहले, अमेरिका है जो 32 बार डेविस कप जीता है, जो सबसे अधिक बार जीता है। और दूसरे नंबर पर है ऑस्ट्रेलिया, 24 बार जीता है डेविस कप। उसके बाद तीसरे स्थान पे है फ्रांस और ब्रिटेन, जो 10-10 बार जीता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी टेनिस प्रतियोगिता ग्रैंड स्लैम के अंतर्गत नहीं है? तो जैसा कि आपको मैं बताई हूँ कि Australian Open, French Open, Wimbledon Open, US Open, ये चार ग्रैंड स्लैम के अंतर्गत आती हैं। तो इसमें से आपका कौन नहीं आएगा? तो स्वीडिश ओपन नहीं आएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, विंबलडन चैंपियनशिप किस खेल से संबंधित है? तो यह है आपका टेनिस से। नेक्स्ट है, लिएंडर पेस किस खेल से संबंधित है? तो लिएंडर पेस है आपके टेनिस से रिलेटेड, जो लिएंडर पेस ने इंडिया का प्रथम मेडल ओलंपिक में जीतने वाले प्रथम टेनिस खिलाड़ी हैं लिएंडर पेस, जो उन्नीस सौ छियानवे में अटलांटा ओलंपिक में इन्होंने कांस्य पदक जीता। उन्होंने कुल तीन कांस्य पदक जीते। एंड दोस्तों इन्होंने इनको उन्नीस सौ संतानवे में राजीव गांधी एंड उन्नीस सौ नब्बे में अर्जुन पुरस्कार मिला। और टेनिस में प्रथम अर्जुन पुरस्कार मिला है रामनाथन कृष्णन को उन्नीस सौ इकसठ में। और अर्जुन पुरस्कार किसको किसको मिला है? रमेश कृष्णन को, विजय अमृतराज को, आनंद अमृतराज को, महेश भूपति को, सानिया मिर्जा को, रोहन बोपन्ना को 2018 में मिला है। एंड सानिया मिर्जा को 2015 में राजीव गांधी मिला है और 2004 में अर्जुन पुरस्कार। एंड दोस्तों महेश भूपति को उन्नीस सौ पंचानवे में अर्जुन पुरस्कार एंड 2020 में दिविज शरण को अर्जुन पुरस्कार मिला है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों आपको मिलान करना है सूची वन सूची टू में। सूची वन में आपका दिया है Irani trophy, grand slam, BC Roy trophy, Yonex cup. सूची टू में दिया है बैडमिंटन, फुटबॉल, क्रिकेट, टेनिस। आपको मिलान करना है। जैसा कि ए है ईरानी ट्रॉफी, जैसा कि आपको पता है ईरानी ट्रॉफी क्रिकेट से रिलेटेड है, तो ए का थ्री हो जाएगा। एंड बी है ग्रैंड स्लैम, जैसा कि मैंने बताया चार ग्रैंड स्लैम खेला जाता है टेनिस में। एंड सी है बीसी राय ट्रॉफी, जो फुटबॉल से रिलेटेड है। यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है, बीसी राय ट्रॉफी होगा तो फुटबॉल, बीसी गुप्ता ट्रॉफी रहेगा तो बास्केटबॉल होगा। तो यहाँ पे बीसी राय ट्रॉफी है फुटबॉल से, सी का टू हो जाएगा। डी है योनेक्स कप, योनेक्स कप हो जाएगा बैडमिंटन से, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, फिर से आपको मिलान करना है। यहाँ पे ए है डेविस कप, तो जैसा कि बार बार ये रिपीट हो गया, डेविस कप रिलेटेड है आपको टेनिस से। एंड बी है बीसी गुप्ता ट्रॉफी, जो बास्केटबॉल से संबंधित है, तो बी का थ्री हो जाएगा। सी है सी के नायडू ट्रॉफी, जो एक महान क्रिकेटर थे, इनके नाम पर सी के नायडू ट्रॉफी दिया जाता है, तो ये क्रिकेट से संबंधित है, सी का फोर हो जाएगा। एंड डी है उबेर कप, जैसा कि उबेर कप टेनिस बैडमिंटन महिला से संबंधित है, डी का टू हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस भारतीय ने प्रथम ग्रैंड स्लैम की उपाधि जीती है? तो महेश भूपति ने प्रथम ग्रैंड स्लैम की उपाधि जीती है, जो उन्नीस सौ सत्तानवे फ्रेंच ओपन का मिश्रित युगल खिताब जीतकर ग्रैंड स्लैम जीतने वाले प्रथम भारतीय बने थे। इन्होंने जापान की रिका हिराकी के साथ जोड़ी बनाकर लिसा रेमंड और पैट्रिक गेलब्रेथ की अमेरिकी जोड़ी को पराजित किया था। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ तिरानवे के ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस चैंपियनशिप का मेंस सिंगल्स खिताब किसने जीतने वाले खिलाड़ी का नाम क्या है? तो जिम कुरियर।
एंड दोस्तों 2019 और 2020 ऑस्ट्रेलियन ओपन खिताब जीतने वाले पुरुष एकल में है नोवाक जोकोविक। एंड 2022 में कहें तो ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता है राफेल नडाल। तो 2022 में ऑस्ट्रेलियन ओपन और फ्रेंच ओपन दोनों ने राफेल नडाल ने जीता है। और विंबलडन ओपन जीता है 2022 में नोवाक जोकोविक। एंड यूएस ओपन जीता है 2022 में कार्लोस अल्कारेज। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन यूएस ओपन टेनिस चैंपियनशिप के बारे में सही है? तो यहाँ पे छह आपके लाइन दिया गया है, जिसमें से पहला है इसकी स्थापना अठारह सौ इक्यासी में हुई थी, तो ये आपका पहला सही हो जाएगा। एंड आपका दूसरा है अठारह सौ इक्यासी से उन्नीस सौ चौहत्तर तक यह ग्रास कोर्ट पर खेला गया, ये भी आपका सही है। और कौन सा सही है आपका इसमें है छठवां नंबर का सही है, उन्नीस सौ अठहत्तर से आज तक यह हार्ड कोर्ट पर खेला गया। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, एक दो और छः सही है। जैसा कि दोस्तों यूएस ओपन टेनिस चैंपियनशिप की स्थापना अठारह सौ इक्यासी में हुई थी। यह खेल अठारह सौ इक्यासी से उन्नीस सौ चौहत्तर तक ग्रास कोर्ट पर खेला गया। फिर उन्नीस सौ पचहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर तक यह खेल क्ले कोर्ट पर खेला गया और वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर से वर्तमान में इसे हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। नेक्स्ट है, कौन सी टेनिस प्रतियोगिता दूसरे, दूसरी सबसे पुरानी ग्रैंड स्लैम टेनिस प्रतियोगिता है? सबसे पुरानी ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता है अमेरिकन ओपन, जिसे यूएस ओपन भी कहा जाता है। यह शुरुआत हुआ था अठारह सौ इक्यासी से। और दोस्तों जब पूछेगा कि पहली सबसे पुरानी ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता कौन है, तो विंबलडन ओपन अठारह सौ सतहत्तर में शुरू हुआ। ये सबसे पुराना टेनिस ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता है। और सब सर्वश्रेष्ठ ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता भी पूछेगा तो सर्वश्रेष्ठ ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता कौन है, तो वह विंबलडन ओपन इंग्लैंड में है। नेक्स्ट है कि ए सी ई का संबंध है, तो ए सी ई का संबंध Lawn Tennis से है। Lawn Tennis से जुड़े कुछ अन्य शब्द जैसे कि advantage, backhand drive, chip shot, smash, foot fault, double fault, single strike आदि हैं। नेक्स्ट है डेविस कप किस खेल से जुड़ा है, तो Lawn Tennis से है। Davis Cup, US Cup, Australian Open, French Open, Wimbledon Championship, Federation Cup आदि Lawn Tennis से है। ठीक है, वर्ष 2018 के डेविस कप का खिताब क्रोएशिया ने अपने नाम किया है। नेक्स्ट है जयलक्ष्मी ट्रॉफी दी जाती है, तो महिला टेबल टेनिस में दी जाती है।
नेक्स्ट है दोस्तों, डबल फॉल्ट प्रयोग किया जाता है। डबल फॉल्ट शब्द प्रयोग आता है किस खेल में? तो टेनिस में। जैसा कि दोस्तों शब्द डबल फॉल्ट का प्रयोग टेनिस यानी Lawn Tennis खेल में होता है। टेनिस में खिलाड़ी द्वारा पहली सर्विस गलत करने पर दूसरा अवसर दिया जाता है और जब दूसरी सर्विस गलत करने पर इसे डबल फॉल्ट कहा जाता है, अतः अंक प्रतिस्पर्धा खिलाड़ी को दे दिया जाता है। नेक्स्ट है परिभाषित शब्द दोहरी गलती किस खेल से संबंधित है? तो Lawn Tennis से, यानी डबल फॉल्ट को ही इंग्लिश में कहें, हिंदी में कहेंगे दोहरी गलती। ठीक है, तो दो प्रकार से क्वेश्चन पूछा है। तो डबल फॉल्ट किससे संबंधित है, यानी दोहरी गलती Lawn Tennis से। तो दोस्तों ये था Lawn Tennis से related most important question. I hope कि सभी क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। आपके अंदर जो भी मन में डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया कीजिए दोस्तों। और डेली बेसिस मेरे चैनल पर ऐसे ही वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।